नमस्कार, मैं हूँ परवेश और आप देख रहे हैं द भारत खबर। शुरुआत करते हैं आज की Delhi की 10 बड़ी खबरों की। Delhi की नौकरशाही पर नियंत्रण को लेकर केंद्र और kejriwal सरकार के बीच जारी तनातनी पर 11 मई को शीर्ष अदालत ने aap सरकार के पक्ष में अपना फैसला सुनाया था। उसके बाद से सीएम अरविंद kejriwal एक्शन मोड में हैं। उनके इस रुख से Delhi में तैनात अधिकारियों के बीच हड़कंप की स्थिति है। अधिकारियों में बेचैनी की स्थिति इसलिए है कि सीएम ने अदालत का फैसला आने के बाद कहा था कि Delhi सरकार की बात नहीं मानने वाले अधिकारियों को अब अपने कर्मों का फल भुगतना पड़ेगा। खास बात यह है कि सीएम kejriwal ने अपने बयान पर अमल करते हुए पहले सेवा विभाग के सचिव को बदलने का फैसला लिया और अब Delhi के मुख्य सचिव को बदलने के संकेत दिए हैं। यही वजह है कि अधिकांश अधिकारी ये नहीं समझ पा रहे हैं कि वे क्या करें। ऐसा इसलिए कि अधिकारियों के सामने धर्म संकट ये है कि अगर वो केंद्र की बात मानते हैं तो सीएम kejriwal नाराज हो जाते हैं और Delhi सरकार के आदेशों पर अमल करते हैं तो एलजी और एमएचए का कोप भोजन बनना पड़ सकता है। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से स्थिति स्पष्ट है, लेकिन संशोधित जीएनसीटीडी एक्ट के आड़ में एलजी विनय सक्सेना अभी भी Delhi सरकार के कामकाज में हस्तक्षेप करने की स्थिति में है। वहीं दूसरी तरफ Delhi सरकार के एक अन्य फैसले के मुताबिक अब किसी भी श्रेणी के कर्मचारी को लेकर कोई भी आदेश मुख्य सचिव या सेवा विभाग के सचिव बिना प्रभारी मंत्री के मंजूरी के नहीं करेंगे। आपको बता दें कि इसे लेकर कई बार सरकार और अधिकारियों के बीच विवाद भी रहा है। Delhi सरकार में कैबिनेट मंत्री सौरभ भारद्वाज ने उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना को एक चिट्ठी लिखी है। शुक्रवार को लिखी चिट्ठी में उन्होंने उपराज्यपाल से सचिव सेवा के बदलाव वाली फाइल को तत्काल मंजूरी देने का आग्रह किया है। उन्होंने अपने पत्र में कहा है कि हमने दो दिन पहले सचिव सेवा को बदलने का प्रस्ताव आपके पास भेजा था। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद निर्वाचित सरकार कई प्रशासनिक परिवर्तन करना चाहती है, जिसके लिए सचिव सेवा में परिवर्तन महत्वपूर्ण है। इससे काफी काम रुका हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के 2018 के फैसले में भी कहा गया था कि उपराज्यपाल के पास उनकी मंजूरी के लिए फाइलें नहीं भेजी जानी चाहिए, केवल फैसलों से अवगत कराया जाना चाहिए। हालाँकि जीएनसीटीडी संशोधन अधिनियम ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलट दिया। अब हमें सभी रूटीन फाइलें भी एलजी को भेजनी पड़ती हैं। जीएनसीटीडी संशोधन अधिनियम के खिलाफ याचिका सर्वोच्च न्यायालय में विचाराधीन है। मंत्री सौरभ भारद्वाज ने एलजी से अपील की है कि आपसे ईमानदारी से आग्रह करता हूं कि सचिव सेवा के परिवर्तन की फाइल को जल्द से जल्द मंजूरी देने की कृपा करें। शराब घोटाला मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट ने Delhi के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष Sisodia, बुच्ची बाबू गोरंटला, अर्जुन पांडे और अमनदीप ढल के खिलाफ सीबीआई की सप्लीमेंट्री चार्जशीट के संज्ञान पर आदेश सुरक्षित रख लिया है। कोर्ट अपना फैसला 27 मई को सुनाएगी। ये सप्लीमेंट्री चार्जशीट 25 अप्रैल को दाखिल की गई थी। aap नेता मनीष Sisodia ने जेल से देश के नाम एक और पत्र लिखा है, जिसको Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal ने अपने आधिकारिक Twitter हैंडल पर शेयर किया है। kejriwal की ओर से सोशल मीडिया पर शेयर किए गए इस पत्र में aap नेता ने लिखा, अगर हर गरीब को मिली किताब तो नफरत की आंधी कौन फैलाएगा? सबके हाथों को मिल गया काम तो सड़कों पर तलवारें कौन लहराएगा? अगर पढ़ गया हर गरीब का बच्चा तो चौथी पास राजा का राजमहल हिल जाएगा।
मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े एक मामले में तिहाड़ जेल में बंद अरविंद kejriwal सरकार के पूर्व मंत्री सत्येंद्र Jain को अभी जेल में ही रहना होगा। सुप्रीम कोर्ट में सत्येंद्र Jain ने जमानत की अर्जी लगाई है। इस पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने ईडी से जवाब मांगा है। सत्येंद्र Jain ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Delhi हाईकोर्ट से झटका लगने के बाद अपनी जमानत के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। कोर्ट की अहम पीठ ने कोई तय तारीख नहीं दी, लेकिन कहा कि सत्येंद्र Jain राहत के लिए सुप्रीम कोर्ट की अवकाशकालीन पीठ से संपर्क कर सकते हैं। इससे पहले 6 अप्रैल को Delhi हाईकोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में सत्येंद्र Jain की याचिका खारिज कर दी थी। बीजेपी हेडक्वार्टर में Delhi बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा की अध्यक्षता में प्रदेश भाजपा कार्यकारिणी की बैठक हुई। इसमें प्रदेश बीजेपी कार्यकारिणी ने संकल्प लिया कि वो केंद्र सरकार की Delhi को दी गई सौगातों और kejriwal सरकार की असफलताओं को जन जन तक पहुंचाएगी। आम आदमी पार्टी के खिलाफ जन आंदोलन करेगी। Delhi की जनता को वास्तविकताओं से अवगत कराया जाएगा। बैठक में लाए गए प्रस्ताव में कहा गया है कि Delhi सरकार हर मोर्चे पर फेल है और भ्रष्टाचार में डूबी है। आम आदमी बताकर जनता को झांसा देने वाले मुख्यमंत्री ने करोड़ों रुपए निवास के सौंदर्यीकरण पर खर्च किए। केंद्र सरकार की आयुष्मान भारत योजना पूरे देश की तरह Delhi में भी लागू होनी चाहिए। प्रधानमंत्री आवास योजना को भी Delhi सरकार ने लागू नहीं किया। One nation one ration card योजना भी Delhi सरकार ने कोर्ट के दबाव और फटकार के बाद ही लागू की। तिहाड़ जेल में बंद गैंगस्टर्स को अब दूसरे प्रदेशों की जेलों में भी भेजा जा सकता है। इसको लेकर जेल प्रशासन की ओर से Delhi सरकार के पास एक प्रस्ताव भेजा गया है। जेल सूत्रों के मुताबिक प्रस्ताव में सुरक्षा का हवाला देते हुए गैंगस्टरों को देश की अन्य सुरक्षित जेलों में शिफ्ट करने की बात कही गई है। कहा गया है कि तिहाड़ जेल में बंद अपराधियों को देश की अन्य सुरक्षित जेल में शिफ्ट किया जाए। फिलहाल तिहाड़ जेल में करीब 10 से ज्यादा गैंगस्टर बंद हैं और इनके 100 से ज्यादा साथी भी वहीं सजा काट रहे हैं। गैंगस्टर टिल्लू ताजपुरिया और प्रिंस तेवतिया की हत्या के बाद से लगातार तिहाड़ जेल की सुरक्षा पर सवाल उठ रहे हैं। जेल प्रशासन की ओर से भेजे गए प्रस्ताव में कहा गया है कि ट्रांसफर ऑफ प्रिजनर एक्ट में संशोधन किया जाए ताकि किसी भी राज्य की जेल से दूसरे राज्य की जेल में अपराधियों को शिफ्ट किया जा सके। फिलहाल नियम यह है कि किसी दूसरे राज्य में कैदी शिफ्ट करने के लिए उस राज्य सरकार की परमिशन जरूरी है। संसद मार्ग पर स्थित प्रधान डाकघर में तैनात पोस्टल सर्विस एजेंट लोगों के खाते में सेंध लगा रहा था। आरोपी खाता धारकों के फर्जी हस्ताक्षर कर उनके नाम से चेकबुक जारी करवा लेता था और फिर चेक के जरिए उनके खातों से पैसा निकाल लेता था। शुरुआती जांच में पता लगा है कि आरोपी 50 से ज्यादा लोगों के खातों से सवा करोड़ से ज्यादा रुपए निकाल चुका है। नई Delhi की संसद मार्ग थाना पुलिस ने आरोपी postal service agent Surendra Ajit Pal Singh को फरीदाबाद से गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उसे शुक्रवार तक रिमांड पर ले रखा है। Delhi एनसीआर में पारा चढ़ने के साथ अस्पतालों में मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है। मरीज उल्टी, पेट दर्द और बुखार, चक्कर आना, कमजोरी और आंखों के सामने अंधेरा छाना जैसी शिकायतें लेकर अस्पताल पहुंच रहे हैं। इसके अलावा कुछ मरीज वायरल फीवर और मलेरिया से संक्रमित होकर भी आ रहे हैं। डॉक्टरों का कहना है कि कुछ दिनों से चिलचिलाती धूप के कारण लोगों में पानी की कमी की समस्या हो रही है। अक्सर लोग पर्याप्त पानी नहीं पीते हैं और चक्कर आने पर परेशान हो जाते हैं। इसके अलावा इस मौसम में रोग प्रतिरोधक क्षमता भी कमजोर हो जाती है, जिससे मरीज आसानी से दूसरे संक्रमण की चपेट में आ जाता है। डिहाइड्रेशन के कारण लोगों को कमजोरी, थकान, रक्तचाप की समस्या, बुखार जैसी दिक्कतें हो जाती हैं। सूरज की तेज किरणें और बढ़ती गर्मी के कारण आंखों से संबंधित समस्याओं का होना काफी सामान्य है। इस मौसम में लोगों को आंखों में एलर्जी, लालिमा, जलन और चुभन जैसी दिक्कतें हो सकती हैं।
Delhi हाईकोर्ट ने गर्मी की छुट्टियों के दौरान अति आवश्यक मामलों की सुनवाई के लिए अपनी व्यवस्था अधिसूचित कर दी है। गर्मी की छुट्टियां 3 जून से शुरू होंगी और 30 जून 2023 तक रहेंगी। रजिस्ट्रार जनरल द्वारा इस संबंध में एक अधिसूचना जारी की गई है, जिसमें कहा गया है कि न्यायाधीश पहले खंडपीठों में बैठेंगे और फिर अति आवश्यक दीवानी और आपराधिक मामलों और अन्य मामलों की सुनवाई के लिए अकेले बैठेंगे। आप देख रहे थे Delhi की 10 बड़ी खबरें। अगर आपको हमारी ये खबरें पसंद आई तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर कीजिए। नमस्कार।